यहां मकानों की गेटेट सोसाइटी है दोनों तरफ मकान बने हुए हैं यह आपका जो है निजामपुर मलहर में लगता है यहां पर मार्केट, स्कूल, होस्पिटल पर है यह बाबुलाल होस्टेल बगल में बना है यहां से आपका मुश्किल से साड़े तीन सो चार सो मिटर दोरी पर है यह गेटेट रोहाउस है इसमें मैक्सिमाम आपका सेलाउट हो चुके है दो तीन रोहाउस बचे हुए हैं सेलोनी के लिए यह पूरा बोर पस्चिम फेसिंग में बने हुए हैं सीवर और यह तीस फिट की रोड आप देख रहे हैं किसी भी बैंक से आप यहां पर लोन करवा सकते हैं यहां पर फैमिलिया रह रही हैं फैमिली ज रह रही है आठ सो स्कॉर फिट जमीन हो और यह आपका अरिया टूटल बारा सो स्कॉर फिट का है थ्री बेस के टूटल बना है सारे एक ही जैसे हैं यह आपका पार्किंग है जैसे यह आप मैंने इंटरंस से इंटरंस करते हैं यह किचन है अब यह फिनेसिंग का काम इसमें बाकि है यह आपका ड्राइंग रूम है ड्राइंग रूम इस्पेसियस है बड़ा मतलब बरका बड़ा है यह आपका ड्राइनिंग एरिया है यह आपका कॉमन लैटिन वाथ रूम है एक यह रूम है और एक यह रूम है इस रूम से आपका एर वेंटिलेशन और इसमें आपका जो है सेपरेट लैटिन बाथ रूम देया है एक लैटिन वाथ रूम और एक रूम उपपर है यह रूम है ड्रेसिंग रूम और लैटिन वाथ रूम आपका उज़र है खिड़की लगी हुई है दोनों तरफ खिड़की है इधर भी खिड़की है और आपका इधर भी खिड़की है यह आपकी बालकनी बालकनी स्पेसियस बनी है वहाँ पर गेट लग जाएगा आपका और ये पीछे के तरफ पोर्शन खुला है, ओपन है यहाँ पर आप जो है, कपड़े सुखा सकते हैं, फिर और ज्यादा बनवाना चाहें, उपड़ तो बनवा सकते हैं ये बगल में मादोपुरम सोसाइटी है, आप इधर जाएंगे तो M.T. इन्वस्टी इंडियन ओल पेट्रोल पंप यहाँ से 2-3-400 मेटर की दूरी पर हैं, 48 लाक रुपए इसका रेट है, रेट फिक्स है, और बैंक लोन सुभिधाव उपलब्द है, जिसको भी रहना चाहता है, रेडि टु मूव मकान चाहता है, लखनों में, M.T. इन्वस्टी के पास गोमती नगर से लगा हुआ, वो सं परक कर सकता है,